आजकल की माताओं के लिए बहुत बड़ी समस्या है कि बच्चे हमारे सब्जी नहीं खाते हैं। वाकई में बच्चे सब्जी एकदम नहीं खाना चाहते हैं। उनको तो सिर्फ बस पिज़्ज़ा दे दीजिए, माइक्रोनी दे दीजिए, नूडल्स दे दीजिए, मोमोज़ दे दीजिए, बस यही सब खाना चाहते हैं। तो आज हम आपके बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी नाश्ता लेकर के आए हैं, जिसको आप टिफ़िन में उन्हें दे सकती हैं। इसमें दाल भी है और सब्जी भी है और इसमें पनीर भी है, बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें। तो चलें शुरू करते हैं बनाना। अगर वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, कमेंट, लाइक, शेयर कर सकते हैं। तो ये हमने एक कटोरी मूंग की दाल ले लिया है। इसको हमने चार घंटे पहले भिगो दिया था। ये अच्छी तरह से भीग गया है। अब हम एक मिक्सी का जार ले लेंगे और ये जो हमने दाल भिगो के रखा था ना, इसको हम इसमें डाल देंगे। तो ये हमने सारी दाल मिक्सी के जार में डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे एक कटोरी लौकी, जिसको हमने छील करके छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। तो इसको भी हम दाल के साथ डाल देंगे। लौकी की जगह आप गाजर भी डाल सकती हैं, शिमला मिर्च भी डाल सकती हैं, गोभी भी डाल सकती हैं, जो भी पसंद हो आप सब डाल सकती हैं इसमें। अब थोड़े से अदरक और हरी मिर्च डाल देंगे। मिर्च थोड़ा कम डाल रहे हैं क्योंकि बच्चे तीखा कम खाते हैं। अब इसमें हम डालेंगे नमक। नमक हमें स्वाद के अनुसार डालना है। अब इसमें हम डालेंगे आधा कप पानी। पानी हमें ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि लौकी हमारी खुद पानी छोड़ती है। अब हमें सारी चीज़ों को अच्छे से पीस लेना है। तो ये हमने सारी चीज़ों को अच्छे से पीस लिया है। अब एक बाउल ले लेंगे और इसमें हम इसको निकाल लेंगे। अगर आपका बैटर सूखा लगता है तो आप थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। तो इस तरह से इतना गाढ़ा बैटर हमें तैयार करना है। ये इससे न गाढ़ा होना चाहिए न पतला होना चाहिए। अब हम गैस पर एक तवा चढ़ाएंगे और इसमें हम तेल डाल देंगे और तेल को चारों तरफ से फैला देंगे। तो ये हमने तेल को चारों तरफ से फैला दिया है और तवा हमारा गरम हो गया है।
अब ये जो हमने बैटर लिया था इसको ले लेंगे और इसको एक बार हम अच्छे से चला लेंगे। इस चीज़ का ध्यान हमेशा रखिए कि मूंग की दाल का बैटर अगर बनाइए तो उसको जब भी आप कुछ भी बनाने के लिए डालिए तवे पे तो उसको चला करके ही डालिए। तो ये हमने एक कलछुल इसमें डाल दिया है। अब ऊपर से हम पनीर लगा देंगे। पनीर को हमने अच्छे से कद्दूकस कर लिया था। अब चारों तरफ से हमें अच्छे से पनीर को लगा देना है। अगर आपका बच्चा पनीर नहीं खाता हो तो इसके ऊपर आप चीज़ डाल दीजिएगा। इसको हम पूरी तरह से हेल्दी बना रहे हैं, इसलिए हम चीज़ इसके ऊपर नहीं डाल रहे हैं। अब ऊपर से थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देंगे और थोड़ा सा सीजनिंग डाल देंगे, जिसके लिए बच्चे परेशान रहते हैं क्योंकि पिज़्ज़ा पे तो इसी की महक को सूंघ करके बच्चे कितने खुश हो जाते हैं। अब थोड़ी सी काली मिर्च डाल देंगे। अब इसको हम ढक करके धीमी गैस पे दो मिनट के लिए ऐसे ही पकाएंगे। इसको ढके हुए दो मिनट हो गया है। अब हम इसे पलट देते हैं, ये इस तरह से। अब इसको भी हमें एक मिनट के लिए छोड़ देना है, फिर पलट लेना है। ये देखिए, इसी तरह से हमें दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेना है। ये अभी थोड़ा सा गीला लग रहा है तो इसलिए हमें अभी इसको और सेकना है। अब ये अच्छी तरह से पक गया है। अब हम एक प्लेट ले लेंगे और इसको निकाल लेंगे। तो ये देखिए, ये ऊपर से भी कितना बढ़िया पका है। ये देखिए, अभी हम आपको एक और बना करके दिखाते हैं। तो चलिए फिर से ले लेंगे बैटर को और इसको फिर से हमें अच्छे से चला लेना है। तो ये हमने फिर से अच्छे से सारी बैटर को मिला लिया है। अब एक कलछुल लेंगे और तवे पे डालेंगे इस तरह से। और सबसे अच्छी बात है कि इसमें सिर्फ एक चम्मच तेल डाला था हमने, उसके बाद से हमने तेल इसमें ज़रा सा भी नहीं डाला है, ना बटर डाला है। तो इस मामले में बहुत ही हेल्दी नाश्ता है ये। आप इस नाश्ते को बना करके किसी को भी खिला सकती हैं और जिसको तेल की परहेज हो वो तो बहुत शौक़ से खा सकता है। तो ये देखिए, पलट करके हमें अच्छे से सेक लेना है और ध्यान रखना है कि हमें दोनों तरफ से पलट के सेकना है।
तो देखिए हमने दोनों तरफ से सेक लिया है इसको और अच्छी तरह से ये सिक गया है। अब हम प्लेट ले लेंगे और उसमें निकाल लेंगे। तो ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। अगर आप इसको बना करके डाइनिंग टेबल पर रख देंगे ना तो बच्चों को तो मज़ा आ जाएगी। ये देखिए, तो आपका मन कर रहा है ना खाने का, तो भाई जो जो खाना चाहता है वो मेरे घर आ जाए, हम बना करके उसको खिला देंगे। अब हम एक प्लेट ले लेंगे। तो ये प्लेट हमारे मिट्टी का है। आजकल हम मिट्टी का बर्तन बहुत यूज करते हैं और मिट्टी के बर्तन में ही हम खाना बनाते हैं। और मिट्टी के बर्तन का बना हुआ खाना ना अगर आप एक बार खाएंगी तो हमेशा आप उसी में ही खाना बनाएंगी। अभी हमने खीर बनाया था, बहुत ही स्वादिष्ट खीर बना था, आप उसका वीडियो भी देख सकते हैं जा कर के। तो ये देखिए, ये हमारा हेल्दी स्नैक्स बनके तैयार हो गया है। अब इसको आप कुछ भी कह लीजिए, पिज़्ज़ा कर ली-, कह लीजिए या आप इसको उत्तपम कह लीजिए या चिल्ला कह लीजिए, जो भी नाम देना चाहते हैं वो नाम आप दे सकती हैं। हम आपको इसको तोड़ करके दिखाते हैं। तो ये देखिए, देखिए अंदर से भी कितना अच्छा और कितना सॉफ्ट बना है, एकदम इडली की तरह बना है। देखिए, ये देखिए। तो चलिए आप लोग अपने बच्चों को कल सुबह नाश्ते में ज़रूर दीजिएगा इसको, और बच्चे तो खा करके खुश हो जाएंगे। आप लोग एंजॉय करें। अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, कमेंट, लाइक, शेयर कर सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी मेरा पेज है Prabhas kitchen recipe के नाम से, आप उसको भी फॉलो कर सकते हैं। तो थैंक यू, गुड डे। फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ।